नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं करिश्मा। बिहार लोक सेवा आयोग ने project manager की प्रारंभिक परीक्षा की नई तिथि की घोषणा कर दी है। बता दें कि कुछ दिन पहले समाचार पत्रों में गलत तिथि प्रकाशित हो गई थी, लेकिन एक बार फिर से बीपीएससी ने नोटिस जारी करते हुए नई तिथि की घोषणा कर दी है। project manager के 69 पदों पर यह प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसमें सभी प्रश्न बहुविकल्पीय पूछे जाएंगे। यह परीक्षा दो घंटे पंद्रह मिनट होंगे। इसके साथ ही आपको बता दें कि जो भी परीक्षार्थी इस परीक्षा में भाग लिए हैं वो अपना admit card B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ये एडमिट कार्ड एग्ज़ाम के एक सप्ताह पहले बीपीएससी के वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। इसके साथ ही बीपीएससी ने क्या कुछ जानकारियां दी है आपको बताते हैं। आपको बता दें कि बीपीएससी की ओर से जो नोटिस जारी किया गया है उसमें लिखा गया है, दिनांक 15/7/2021 को हिंदुस्तान समाचार पृष्ठ में छः पर project manager की प्रारंभिक परीक्षा आठ को शीर्षक के अंतर्गत परीक्षा 8 अगस्त को दोपहर 12 बजे से सवा दो बजे के बीच होगी। समाचार प्रकाशित किया गया है। सभी संबंधित उम्मीदवारों, व्यक्तियों, संस्थाओं को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उक्त समाचार में परीक्षा की तिथि एवं समय गलत प्रकाशित किया गया है। दिनांक 14/7/2021 को विभिन्न समाचार पत्रों में आयोग द्वारा प्रकाशित विज्ञप्ति के अनुसार विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार बीस के अंतर्गत उद्योग विभाग बिहार के जिला उद्योग केंद्रों में परियोजना प्रबंधन के पदों पर नियुक्ति हेतु प्रारंभिक परीक्षा दिनांक तीन आठ दो हज़ार इक्कीस को दो बजे से चार बज के पंद्रह मिनट शाम को पटना, मुजफ्फरपुर, भागलपुर एवं गया जिलों जिला मुख्यालय में आयोजित की जाएगी। आपको बता दें कि यह परीक्षा कुल 150 अंकों की होगी। इसमें तीन भाग होंगे। पहले भाग में भारतीय अर्थशास्त्र एवं उद्योग से 70 अंक, दूसरे भाग में समसामयिक घटनाएं से 40 अंक और तीसरे भाग में मानसिक क्षमता जांच से 40 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। सभी प्रश्न बहुविकल्पीय प्रकार के होंगे। परीक्षा की अवधि दो घंटे पंद्रह मिनट की होगी। इसके साथ ही परीक्षा में सफल होने वाले उम्मीदवार को मुख्य परीक्षा के लिए चुना जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा के अंक अंतिम चयन सूची में नहीं जोड़े जाएंगे। यह परीक्षा कुल 600 अंकों की होगी। इसमें व्याख्यात्मक प्रकृति के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें चार प्रश्न पत्र शामिल होंगे। तीन प्रश्न पत्र अनिवार्य होंगे। इसमें सामान्य हिंदी 100 अंक, सामान्य अंग्रेजी 100 अंक और सामान्य ज्ञान 200 अंक शामिल है। प्रत्येक प्रश्न पत्र को हल करने के लिए तीन घंटे का समय मिलेगा। चौथा प्रश्न पत्र वैकल्पिक विषय वाला होगा। इसमें अपनी शैक्षणिक योग्यता के अनुसार विषय का चुनाव करना होगा। यह प्रश्न पत्र भी 200 अंकों का होगा। इसके लिए भी तीन घंटे का समय दिया जाएगा। मुख्य परीक्षा में सफल होने वाले उम्मीदवारों को व्यक्तिगत प्रशिक्षण में शामिल होने का मौका मिलेगा। यह 100 अंक का होगा। बिहार लोक सेवा आयोग ने project manager के पदों पर होने वाली परीक्षा की तिथि की घोषणा कर दी है। इसके साथ ही आपको बता दें कि एडमिट कार्ड जो है वो वेबसाइट पर एग्जाम से एक सप्ताह पहले दिया जाएगा। जो भी उम्मीदवार इस परीक्षा में भाग लिए हैं वो बीपीएससी के वेबसाइट पर जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बिहार से जुड़ी तमाम अपडेट के लिए आप देखते रहे Live Bihar. धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।